Hello students, so आज का जो हमारा lecture है that is average, speed and velocity इसका जो next part होगा instantaneous speed and instantaneous velocity इसको हम लोग next lecture में देखेंगे जो पहले बात speed और velocity के बारे में हम लोग सबस्कते हैं ये दोनों के दोनों इसका rate of change ये दोनों rate of change है rate of change का मतलब कहा है how fast any quantity is changing किस rate से कोई चीज़ चेंज हो रही है जैसे आप कही बार बोलते हो population बहुत fast rate से ग्रो हो रही है inflation मांगाई बहुत fast rate से ग्रो हो रही है so कौन कितनी जल्दी change हो रहा है that is rate of change ये time के साथ भी हो सकता है position के साथ भी हो सकता है किसी और variable के साथ भी हो सकता है तो अभी इसको simple words में हम समझते हैं कि ये दोनों के दोनों किसी ने किसी चीज का change बताते हैं rate of change बताते है speed क्या बताती है speed बताती है how fast distance is changing and velocity बताती है how fast position is changing and you can say displacement is changing तो कितनी simple सी बात है distance कितनी जल्दी change हो रही है या increase हो रही है क्योंकि आपने बढ़ा था distance decrease तो हो नहीं सकती उसको आप बोलोगे speed position कितनी जल्दी change हो रही है इसको आप क्या बोलोगे velocity अब यह जो rate होती है हमेशा दो type की होती है physics में first average and second instantaneous और बोलोगे अब हम लोगे अब हम लोगे एक एक करके पड़ेंगे आज अपने को बस average speed and velocity पढ़ना है so average speed का definition क्या होगा total distance upon total time and average velocity की definition क्या होगी so average velocity हो गई total displacement upon total time तो आप देखे हो average में हम हमेशा interested होते हैं over all calculation में over all कितने का change आया हर point पे कितने का change आया हम उसकी बाद नहीं करते हैं जैसे आपके score भी आते होंगे school exams के तो on and average आप उसका average percentage निकालते हो एक एक point को देखना that is instantaneous observation और एक साथ किसी total time duration के लिए देखना आप उसको क्या बोलते हो average speed तो आप देखे हो average में हम हमेशा interested होते हैं over all calculation में over all कितने का change आया हर point पे कितने का change आया हम उसकी बाद नहीं करते हैं जैसे आपके score भी आते होंगे school exams के तो on and average आप उसका average percentage निकालते हो एक एक point को देखना that is instantaneous observation और एक साथ किसी total time duration के लिए देखना आप उसको क्या बोलते हो average speed एक दूसरा example आप average run rate देखते हो जब कोई team batting करती है total runs upon total over then वहाँ show की आ जाता है total runs per over so that is average runs per over एक दूसरा example देखो जिनको cricket में interest नहीं है suppose आपकी class में 40 students है और किसी ने आपको party दी समोसे की party assume कर लो पसंद ना भी हो तो assume कर लो तो इसमें से 10 बच्चों ने एक समोसा लिया इनको भूख कम लगी है 10 बच्चों ने 2 समोसे लिये 10 बच्चों ने बिलकुल नहीं खाया उनको अच्छा नहीं लगता है या उनका fast है 10 बच्चों ने 3-3 समोसे खाया 10 में से हर एक बच्चे ने 1 यहां हर बच्चे ने 2 here each student 3 समोसा जो अगर आप इसका average निकालोगे एक student ने कितना consume किया तो पहले आप total number of समोसा निकालो 10, 20 and 30 divided by 40 although इन्होंने कोई consume नहीं किया है but number में तो यह count होंगे ही तो यह value कितनी है जाएगी 1.5 समोसा 1.5 समोसा पर student क्या किसी ने भी 1.5 समोसा consume किया है क्या नहीं किया है यह average में एक ध्यान देनी वाली बात है हो सकता है वो value किसी ने गेल नहीं किया है जब एक कार चल रही है तो हो सकता है यह average speed से वो बिलकुल कार चली ही नहीं है बट उसका फिर भी average वो value आ रही है तो इसका actual meaning और आप थोड़ा ध्यान से समझना पहली बात तो यह हो गई it is not necessary that this value was acquired anywhere कहीं न कहीं यह value आई होगी या acquire की दे होगी ऐसा कुछ भी जरूरी नहीं है दूसरा इसका actual meaning क्या है अकर आपने हर बच्चे को 1.5 समोसा दिया होता एसा काटेंगे नहीं उसको तो भी total number of समोसा कितने consume होते हैं 60 यहाँ भी कितने consume हो रहे हैं 60 अकर आप इसकी बहुत simple meaning आप समझोगे average की average किसी भी quantity का हो सकता है average speed, average velocity, average current average acceleration कोई सी भी quantity का बहुत simple सा meaning है average का which gives equal sum, which gives equal total आप चाहो तो अपने notes में pause करके इसको बहुत अच्छे से लिख लो इसकी meaning आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी rather than definition आगे जाके अभी तो हम definition का बहुत ज़्यादा use करेंगे तो हमने क्या देखा pause करके आप चाहें तो लिख लिजी average means a constant value which gives equal sum equal sum to what that is given by variable values variable values सबने अलग-अलग consume किया होता तो भी total कितना आता 60 सेम consume किया होता तो भी कितना आता 60 तो बहुत फिस तर रिपीत कर रहा हूं average means a constant value which gives equal sum और equal total आगे जाके आप इसको देखोगे कि हम जो ये equal total बोल रहे है वहाँ हो जाता है equal integration और हम लोग ये भी देखेंगे कि किसी भी function का average ऐसा होता है अगर आपको time average निकालना है यहाँ dt होगा space average निकालना है यहाँ dx होगा बट वो आप जब ये चीज आएगी आप already इसको वहाँ समझ जाओगे अभी हमने differentiation integration पढ़ा नहीं है तो हम लोग अभी इस पे नहीं जाएंगे simple definition पे जाएंगे total distance upon total time ये तो पहला important point था इसके definition and meaning which gives equal sum अब second important point आप वहाँ पे लिखना speed का मतलग अगर आपसे पूछा जाएगा only speed can speed be distance upon time no average speed is total distance upon total time आगे 11-12 के syllabus में 9-10 तक ये चलता है कि आपने distance upon time लिख दिया क्योंकि वहाँ सिर्फ हम average ही पढ़ते है most of the cases में आगे के syllabus में अगर सिर्फ speed लिखा है तो that means instantaneous speed सिर्फ velocity लिखा है it means that is instantaneous velocity आप याद रखना अगर average instantaneous mention नहीं है तो आपको हमें सा कौन सी value ले लिए instantaneous value आप चाहो तो notes बना लो pause करके if it is not mentioned we have to take always instantaneous value third important point अगर सिर्फ rate लिखा हुआ है physics में कहीं mention नहीं है whether with respect to time और with respect to distance कुछ भी mention नहीं है so rate का मतलब हमेशा होगा d by dt and gradient का मतलब होगा d by dx हम यहाँ time average निकाल रहे है इसलिए यहाँ total time से divide है और यहाँ भी total time से divide है अगर हम लोग gradient निकालेंगे तो वहाँ x से divide होगा यह differentiation में हम लोग जाके आगे देखेंगे बट आपके यह 3 important points होगे आप चाहो तो pause करके यह revive करके आप उसको अच्छे से note कर लेजिए now है किसका example solve करते हैं सबसे पहले वंडी में solve करते हैं इस question को जाओ आपके आपके बापके ènवे टर्वा़ोब्से बापके यह करके आपके करते हैं सबसे हाँ अज़े से height जाँ हैं यह थाँ हैं वर दिछे से अटो आपके ओके यह तो आपके तो यहां एक particle है एक straight line में 10 meter 2 seconds में जाता है and 4 meter 1 second में वापस आ जाता है आपको average speed बतानी है average velocity बतानी है so average speed क्या होगे 10 meter and then 4 meter average speed यहां बाहर नहीं लगा है it means average speed बाहर लगा है मतलब vector average velocity so total distance किती होगे 10 plus 4 total time किता हो गया 2 plus 1 it means 14 by 3 meter per second देखो मैं हमेसा कहता हूँ answers निकालके आप satisfy नहीं हो आप हमेसा उसकी meaning को समझो यह answer कह क्या रहा है यह answer यह कह रहा है कि अगर इस 3 second तक यह particle एक ही speed से चलता है uniform speed से speed चेंज ही नहीं होती इसकी यहां क्या और यह speed चेंज हो रही है 10 meter जाने में 2 second लगा 4 meter आने में 1 second लगा अगर वो एक ही speed से चलता उतने ही time में उतने ही distance travel करनी है तो वो speed कितनी होती 14 by 3 meter per second कैसे calculate करके देखो total time कितना 2 plus 1 3 इसमें 3 का multiply कर दो total distance यहां से भी कितनी आयागी 14 वहां भी उसने कितना travel किया 14 तो अगर यह अलग-अलग speed से जाके वापस नहीं आता एक ही speed से चलता होता तो उतने ही time में उतने ही distance travel होती है विच इक्वल total का मतलब है यहां equal distance in equal time next is average velocity so average velocity हो जाएगी 10 minus 4 because that is displacement 10 आगे गया 4 पीच यहा है इसी line में वापस आया divided by 2 plus 1 so that is 2 meter per second यहां से भी आप calculate करके देख सकते हूँ यहां से भी आप calculate करके देख सकते हूँ कि अगर वो 3 seconds तक 3 seconds तक 2 meter per second से move करेगा तो भी displacement यहां से भी 6 ही आएगी equal की आएगी 2D के थोड़े और question लेते हैं एक interesting question लेते हैं सपोज यह कोई point है और यह एक दूसरा point है यहां से रड़वीर चलता है यहां दीपीका के पास 5 km distance travel करता है half an hour और 30 minutes 30 minutes यहां से iron man चलता है अब आप बोलो यहां iron man क्या कर रहा है यह zoom कर लो यह चलता है straight जा रहा है iron man है तो 2 km in 2 minutes obviously straight जा रहा है और वो iron man 2 minutes में पहुँच गये अब आपको क्या बताना है इसका average speed and average velocity इसका बताना है average speed and average velocity इसको आप थोड़ा ध्यान से देखना पहले solve करते है रडवीर के लिए रडवीर के लिए average speed क्या होगी distance upon time 5 divided by km per hour में निकाल रहे हैं तो आप इसको आज में change करके रखो 10 km per hour इसकी average velocity क्या होगी रडवीर के लिए so important यह है कि although यह इस पाथ से गया है but displacement कौन सालेना है आपको यह 2 km बालना है so that is 2 divided by time इसका half equal to 4 km पर आप direction क्या होगी from initial point to final point same same अगर आप iron man के लिए निकालते हो so iron man के लिए तो distance और displacement दोनों क्या है same है displacement का जो magnitude है वो same है basically distance के so average speed क्या होगी 2 divided by इसका time taken 2 by 60 60 km पर आप इसकी speed जाना है और average velocity का भी magnitude आप निकालोगे तो भी displacement उतने काउट नहीं है time भी उतने काउट नहीं है so again 60 km पर आप तो इसमें ध्यान देने वाले क्या बात है थोड़ा ध्यान से देखिएगा repeat के लिए although distance थी 5 km जब हम average velocity नहीं कालते है so as we have to take the displacement इसलिए आप यहाँ 2 लेते हो यह तो 2 चला ही है और इसमें दोनों cases में हमने 2 लिया है यह चला है 5 but यहां पर हमने लिया है 2 क्यों क्यों कि हम क्या निकाल ग्रेट average velocity so बहुत simple से क्विश्य है almost बहुत सारी बुक्स में हर जगर पे होता है एक कार ए से बी तक 80 की speed से जाती है और 120 की speed से वापस आती है आपको average speed निकालना है तो पहले आप वीडियो को pause करके आप इसका answer निकाल लो फिर उसको match करते है क्योंकि कई लोगों का इसमें wrong answer आता है अगर आपका answer आया 100 तो वो सही नहीं है क्योंकि कई लोग अभी जैसे 11th में आते है 10th से maths में हम लोग ऐसा average निकालते है 80 plus 125 2 and that is 100 यहाँ apply नहीं करना है because क्यों नहीं करना है क्या average का definition ही यहाँ change हो गया यह numbers का average था 80 और 120 के numbers का average था यहाँ आपको average speed निकालना है एक function का average निकालना है तो पहले मैं इसका correct solution बताता हूँ फिर बताता हूँ क्यों नहीं हो सकता है सबोज ये x distance आगे जाता है और ये x वापस आता है अब आप बोलोगे distance ही क्यों assume किया बहुत simple सी बात है अगर वो a से b तक जा रहा है और b से a तक आ रहा है तो आपको information indirectly किसी के वेंड है distance की जितने दूर गया था उतनी देर दूर वापस आ रहा है तो आप क्या करोगे इन दोनों को ले लोगे x average speed क्या होती है total distance upon total time अब time तो question में given है नहीं तो हम क्या करेंगे distance upon speed से निकालेंगे and that is x upon 120 x को आप कर दो cancel उपर है 2 2 into 80 into 120 divided by 200 तो यह answer आएगा 96 km per hour अब थोड़ा इसको देखते है again answer को थोड़ा सा explain करके देखते है ठीक है कि actually यह answer होना चाहिए या यह answer होना चाहिए आप कोई सी भी distance assume कर लो थोड़ा यह time लेगा इसको आप अच्छे से समझना आपका answer आ चुका है but हम इसको तोड़ा सा explain करने के लिए समझते हैं अगर यह distance है 240 assume कर लेगे कि यह distance अगर 240 होती तो इसको जाने और आने में किस्ता time लगता जाने में time लगता 3 hours आने में time लगता 2 240 by 80 240 by 120 so अगर आप 100 लोगे into यह total time 5 करोगे तो क्या distance 240 plus 240 480 आएगी क्या बिल्कुल नहीं आएगी यहां आजाएगा 500 और average speed का मतलब क्या होता है which gives equal total इक्वल 480 आना चाहिए 96 से करके देखते 96 into 5 that is 480 यह बिल्कुल आएगा तो आप verify करके देख सकते हो उसकी meaning समझ सकते हो कि यही क्यों होना चाहिए यह क्यों नहीं होना चाहिए अगर अभी तक हम यह average का formula maths में बढ़ते थे तो ना यह question अगर variable के form से में यहन होता जैसे particle जा रहा है a to b with speed v1 and returns back with speed v2 तो हमारा answer क्या आता बहुत simple है यहाँ v1 आ जाता यहाँ v2 आ जाता और यह 2 v1 v2 upon v1 plus v2 आ जाता इस result को आप ऐसे block में highlight करके रख लेना जितने लोग notes बना रहे है इस result को अच्छे से आप highlight करके रख लेना यहाँ नीचे लेके लिख लेना only if a particle travels two equal distances with two different speeds though equal distance travel होनी चाहिए two different speeds के साथ then only this is applicable तो यह एक standard result है general formula तो वह ही है total distance upon total time यह result आगे हमारी help करेगा कुछ questions को solve करने हैं next इसी के जैसा दिखने वाला question लेते हैं बट वो question थोड़ा अलग है अलग है तो इस question में क्या difference निख रहा आपको वहां distance की information गिवन थी यहां किसकी information गिवन है टाइम की information गिवन है तो यहां हमको assume क्या करना है correct time assume करना है suppose first time was t and second time is t यह हो सकता है question में गिवन हो और हो सकता है question में ना भी गिवन हो सिफ some time लिखाओ यहां distance कितनी travel भी यह तो speed होगी अपने को लगाना है total distance upon total time so distance होगे speed into time speed into time so v average क्या होगया v1t plus v2t divided by 2 v1 plus v2 by 2 आप चाहो इस result को भी highlight करके रख सकते हो यहां पर लिखना किया आपको only if a particle travels for two equal times with two different speeds यहां time equal होगा speeds क्या होगी different होगी now अगर इसी में इस वीवन की जगे 80 km पर आप and 120 km पर आप यह given होगा last question जो आपने किया था इन ही लिटर के लिए किया था बट वहाँ distance equal थी यहां क्या equal है time तो क्या आजाता आपका answer first distance second distance by t plus t equal to 100 km पर आप तो यह answer आजाता जो पर लोग पिछले question में निकालते है तो दोनों results आप याद रखना 2 v1 v2 upon v1 plus v2 कब लगाना है जब distance equal होगी v1 plus v2 by 2 कब लगाना है जब time equal होगा next question given है जिसमें equal time या equal distance given नहीं होगी उसका कुछ part given होगा obviously वह दोनों formula special cases के लिए थे जब यह तो distance equal है यह तो time equal है अगर equal नहीं होगा तो कैसे करेंगे यह देखिए गहीं होगी झाल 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 है झाल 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 तो इस question में क्या given है 2 5th of the total time with speed v1 and rest 3 5th with speed v2 so obviously again information इसके given है distance या time time के information given so let total time equal to t solution समझने से ज़्यादा important हमेशा आपके लिए कि हमने ऐसा ही क्यों proceed किया हमने time ही क्यों assume किया because time की information given है time तो total t हो गया अब आपको निकालना है total distance कितनी होगी so first 2 5th time में मतलब 2 by 5 t में और इधर 3 by 5 t में इधर कितनी distance travel होगी v1 speed से speed into time इधर कितनी travel होगी speed into time अब आप average निकालो total distance upon total time 2 v1 t plus 3 v2 t by 5 whole divided by t so that is 2 v1 plus 3 v2 divided by 5 यह बहुत simple साहे now इसका एक short method देखते है आप इसको orally कैसे कर सकते हो अगर time की information given है और time के fractions given है total time is 5 इसका out of 5 2 part v1 से travel हो रहा है 3 part v2 से travel हो रहा है तो आप लिक दो 2 v1 plus 3 v2 divided by total 2 plus 3 इस a fraction अगर v1 से travel हो रहा है b fraction v2 से travel हो रहा है तो क्या आप रहा है a v1 plus b v2 divided by a plus b यह इससे आप orally answer calculate कर सकते हो इसी question में थोड़ा change कर देते है total time की जगे total distance लेगे 2 5th of total distance with speed v1 and rest 3 5th of total distance with speed v2 इसमें क्या एजियों करना चाहिए very good distance एजियों करने चाहिए black total distance equal to x अब इसका 2 5th distance और यह 3 5th distance v1 से ट्रेवल हुआ है v2 से ट्रेवल हुआ है formula में रखने के लिए भी क्या known नहीं है time known नहीं है distance upon speed time की जए value होगे 2 x upon 5 v1 इसको divide करोगे 3 x upon 5 v2 so average speed क्या आ गही total distance इन दोनों को add भी करो x ही आएगा upon total time 2 x upon 5 v1 plus 3 x upon 5 v2 LCM लेकर आप इसको solve करोगे x cancel हो जाएगा 5 v1 v2 upon 2 v2 plus 3 v1 अब आप लोग इतने smart होई कि आप इसका answer directly calculate कर सकते हो short trick ले आपको समझ में आगई होगी कैसे short trick case में distance का कोई fraction अगर वो v1 से travel हो रहा है और 3 वाला v2 से travel हो रहा है तो उपर क्या करना है आपको 2 plus 3 लिख देना है 2 plus 3 v1 v2 नीजे का लिख देना है आपको cross multiplication 2 v1 plus 2 v2 plus 3 v1 very simple again अगर यहाँ a होगा यहाँ d होगा तो थोड़ा आप ज्यान से समझेगा क्या answer आएगा यहाँ पे a fraction with v1 b fraction with v2 तो answer क्या आएगा a plus b v1 v2 divided by a v2 plus b v1 that is simple अभी यह जो दो short trick हमने देखी है आप उसको अपने दिमार में रख लो क्योंकि उस पे based मैं दो question आपको देने वाला हूँ दोनों का answer आपको 10 से 20 सेकेंड में निकालना है देखते कितने लोग करते है so पहला question है यह distance का 1 4th v1 से and distance का 3 4th v2 से अब pause करके 10 से 20 सेकेंड में इसको solve करके देखो answer आ रहा है यह नहीं बिल्कुल correct उपर क्या जाएगा 4 v1 v2 नीचे यह first part cross multiply होगा v2 से और 3 part multiply होगा v1 से यह आप 10 सेकेंड में लिख सकते हो next इसी में मैं थोड़ा change कर रहा हूँ ready रहना आप कुछ लोगों को तो इसमें 10 सेकेंड भी नहीं लगा होगा 1 v1 प्लस 3 v2 डिवाइड़ बाइ 4 वेरे जबाइब तो अगर आप ऐसे 10 सेकेंड भी सेकेंड भी हर question में बनाते होँ तो definitely आपके overall speed बहुत ज़्यादा improve होती है सिर्फ आप ये मत सोचों कि हमने एक छोटा सा short trick सीखा है ये चीज़े जब आगे जाके आप कहीं apply करोगे तो वहाँ बड़े question में भी आप time बचा सकते हो जेही advance के question में भी आप time बता सकते हो अब अगर two parts की जगे three parts में divide की गए ये journey तो कैसे करेंगे तो अभी जो मैं question बोल रहा हूँ उसको आप slow करके या pause करके note कर लेना दो question करेंगे जिसमें journey three parts में divide की गए पहला जिसमें three equal time के लिए particle travel करता है तो question कैसा होगा यहां से आप note करना अब particle travels for three equal time intervals with speed v1, v2 and v3 we have to find average speed so बहुत simple से है total distance speed into time divided by total time so that is v1 plus v2 plus v3 by 3 तो वही result extend हो गया v1 plus v2 by 2 था यहां पे क्या आ गया v1 plus v2 plus v3 by 3 आ गया very simple next जो question है इसको भी आप अच्छे से थोड़ा सा नोट करियेगा कॉपी में paus करके a particle travels three equal distances with speeds v1, v2 and v3 we have to find average speed अब इसमें मिस्टेक क्या होती है कुछ लोग फटा फट करने के चक्कर में 3 V1 V2 V3 अब आल V1 प्लस V2 प्लस V3 कर देते हैं तो आपने पिछले रिजल्ट को एक्स्टेंट किया तो हम इसको भी कर देते हैं ये रॉंग हो जाएगा क्यों उपर विलोसिटी का क्यूब है नीचे विलोसिटी है तो ये तो एंसरी विलोसिटी में नहीं ये तो विलोसिटी का स्क्वेर आ रहा है तो आप बेसिक्स पे जाओं बहुत सिंपल सा है टोटल डिस्टेंस अब आल टोटल टाइम एक्स कैंसल करोगे उपर विलोसिटी बचेगा एल्सी अम लोगे उपर तो यहां तक सही आएगा ये जो हम रिजल्ट सोच रहते हैं बट जब आप एल्सी अम लोगे वी वन के साथ यहां क्या आएगा वी टू वी त्री वी वन वी त्री वी वन वी त्री नाउ दिस इस यूर टैंसर आगे थोड़ा सा इसके एक ऊपर लेवल का कॉश्चिन करते हैं थोड़ा आप ध्यान से इसको देखिएगा आप लेवल का कॉश्चिन करते हैं आप लेवल का कॉश्चिन करते हैं तो क्वेश्चिन करते हैं पार्टिकल जो है half of its journey है पहले तो आप यह सोच के बताओ वो जो half of its journey लिखा हुआ है that is half of distance और half of time बिल्कुल सही एक लोग को बिल्कुल clearly समझ में आ जाता है half of journey हम हमेशा बोलते है तो वो half distance के बारे में information होती है बट आगे distance के information नहीं given है आगे किसके information given है time की तो अभी तक हम ने क्या solve करना सीखा था या तो distance के information given है या तो time के information given है या क्या given है दोनों information given है कोई बार नहीं इसको start करते हैं देखी half of its journey है इसने travel किये कितने से V1 streets है तो suppose यह x है यह half of the journey है इतर इसने V1 से travel किया आगे लिखा हुआ है half of the remaining time तो suppose मैं ले लिखता हूँ यह time जो है तो इसका half of the time T by 2 और इसका भी T by 2 यह travel हुआ है V2 से यह travel हुआ है V3 से अब अपने को average speed निकाल ली है पहले तो यह हम value put करते जाते हैं फिर देखते हैं कहां कुछ solve करना बढ़ेगा total distance कितना हो गया x plus x total time कितना हो गया यहां तो हो गया x upon v1 उधर time की value है T अब problem यह है कि अगर यह T हमने x के terms में निकाल लिया थोड़ा अच्छे से आप समझना कि हम solve कैसे कर रहे हैं सिर्फ solution को रठना नहीं हमको हमने T assume किया है अगर यह T x के term में आ जाता है तो यह पूरा का पूरा solve हो जाएगा x cancel हो जाएगा कैसे solve करेंगी यह जो x है वो ultimately यह गोनो distance ही तो है so that is V2 T by 2 V3 T by 2 very simple यहां से T की value कित्ती आगे 2x upon V2 plus V3 put it here 2x upon x upon V1 plus 2x upon V2 plus V3 यह x cancel हो गया LCM आप लेलो तो यह कित्ता आएगा 2V1 V2 plus V3 divided by V2 plus V3 plus 2E1 अभी आप इसको rewind करके भी देख सकते हो अगर आपको कोई भी doubt है यह easy की value यहां लिखे गई है अगर आपको कोई भी doubt है इसको आप फिर सर देखो और इस solution को समझो थोड़ा now अब आप बोलोगे sir इसमें थोड़ा दियान भी रखना पड़ेगा और थोड़ा time taking भी है मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आप neat के लिए prepare कर रहे हो या मेंस के लिए prepare कर रहे हो और question में अगर आपको one minute से ज़्यादा का time लग जा रहा है तो वो method हमारे किसी काम का नहीं है advance के लिए हो सकता है concept के लिए हो सकता है neat और यह मेंस के लिए किसी objective exam के लिए तो वो काम का नहीं है तो इसका short method करा दू orally करना चाहोगे इसको सीधा answer भी लिख सकते हो देखते हैं पहले तो यह half of the journey है इदर half of the time है यह V1 V2 V3 इदर time equal given है इस half part को again अपने part में यहाँ पर बाट आए तो पहले इदर का average निकाल देते है equal time के लिए यहाँ का average कितना है का बताओ यह जो अभी आपको standard result याद करने बोला था equal time के लिए अब इदर distance equal है अगर distance equal है तो यहाँ आप कौन सा वाला formula लग जाएगा बताओ 2 V1 V2 divided by V1 plus V2 बस difference यहाँ क्या आगया कि V2 की जगे यह पूरी value आगे V2 की जगे यह वाला पूरा average आगे आप चौह तो V2 dash लिखके भी solve कर सकते हो अब आप इसका else के बलोगे यह 2 ऊपर चला जाएगा 2 V1 V2 plus V3 divided by 2 V1 plus V2 plus V3 match करके आप देखो we'll get the same result तो आप हमेशा यह सोचा करो किसी भी solution के बार क्या मैं इसको short कर सकता हूँ कितना short इसका answer निकाल सकता हूँ कितना fast इसका answer निकाल सकता हूँ इस question को थोड़ा change करते हैं इसमें क्या था पहले किसकी information given थी distance की आगे जाके किसको divide किया गया था time को क्या change हो सकता है smarter आप लो journey की जेगे total time लिखा हूँ है यहाँ पे और total time की जेगे remaining time की जेगे remaining distance लिखा हूँ है तो अब क्या हो गया पहले तो time को 2 half में divide किया गया है 2 halves and then distance को divide किया गया है तो इसको मैं बताता हूँ short method से पहले अब यह time है यह time है इधर वाली distance है x remaining distance चाहे हो इस distance के कितने भी times हो remaining distance का half travel होता है x by 2 x by 2 v2 से v3 से यह कितना है v1 तो क्या करना चाहिए पहले इधर वाले का average निकालना चाहिए कितना होगा बताओ 2 v2 v3 divided by v2 plus v3 अब किसके साथ इसका average निकालना है कौन सा वाला formula लगेगा v1 plus v2 divided by 2 इस v2 की जगे आपने इधर वाला पूरा average रख दिया पहले इसका average निकाला फिर उसका v1 के साथ average निकाल के पूरे का average निकाल दिया तो यह कितना आ जाया का बताओ इसको आप LCM लेके नीचे ले आओ 2 v2 plus v3 यह इधर multiply होगा v1 v2 plus v3 plus 2 v2 v3 यह तो हो गया इसका short method जिसमें आपने average निकाला फिर average निकाल लिया तो थोड़ा fast आप करोगे तो 30 seconds में 20 seconds में तो बना लो गया बहुत slow भी किया तो 1 minute में आप इससे कर लोगे अब आपको क्या करना है इसका first वाला method यादार है यह time t given है यह t given है total distance upon total time करके आपको निकालना है यह आपका homework है करके देखना लाके ही मानना है answer इतना पहली बार तो homework दे रहा हूँ kinematics का पहला homework है कर ले नहीं आ रहे था यह last के जो दो questions है offline class तो है नहीं online class है और अच्छे से अगर आपको clear करना है आप rewind करके pause करके अच्छे से फिर एक बार देख लेना वो एक homework भी try कर लेना जो long वाला method है उससे और अब लोग मिलते हैं next class में thank you very much